गर्मियों के मौसम में हर कोई aam ki chutney अपने घर पर बनाता है, हर कोई अपने अपने तरीके से इसको हर रोज़ ही खाने पे शामिल ज़रूर करता है, क्योंकि आम जो है ना गर्मियों में गर्मी लगने से, लू लगने से बचाता है। तो आज की ये चटनी की रेसिपी मैं आपके साथ जो शेयर करूँगी बिल्कुल विलेज स्टाइल वाली चटनी की रेसिपी है। बहुत ही झटपट बनती है और बहुत ही सिंपल है, आसान है, लेकिन टेस्ट बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार चटपटा सा बनता है। तो यहाँ मैं अपने गार्डन से कुछ धनिया और पुदीना के पत्ते तोड़ कर रख रही हूँ। सबसे पहले हम चटनी बनाने के लिए एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे हमाम दस्ते में, और साथ में मैंने यहाँ पे दो सूखे लाल मिर्च लिया है, इसको इस तरीके से तोड़ कर डाल देंगे। यहाँ पर मैं ले रही हूँ लहसुन। तो मेरी लहसुन की कलियाँ काफ़ी बड़े साइज़ की है, इसलिए मैं इसमें दो ही लहसुन की कलियाँ डालूँगी। पर नॉर्मल जो छोटे साइज़ वाली लहसुन आती है ना, अगर वो ले रहे हो तो कम से कम पाँच से छः लहसुन की कलियाँ ज़रूर डालें। अब हम इसको पीसेंगे इस तरीके से। तो मैं जो ये चटनी है ना हमाम दस्ते में इसलिए बना रही हूँ ताकि बिल्कुल विलेज जैसा ही टेक्सचर आए, टेस्ट आए, क्योंकि पत्थर पे या सील पर जो पिसकर चटनी तैयार होती है ना उसका स्वाद बहुत ही अलग होता है मिक्सी के बनी चटनी से। तो यहाँ पे मैंने इसको पीस लिया है, कूट लिया है। अब मैं यहाँ पे पुदीना के पत्ते डाल रही हूँ सात से आठ, और साथ में मैंने ये थोड़े से धनिया ले लिए डंठल के साथ ही, इसको इस तरीके से कट करके डाल रही हूँ। धनिया की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। यहाँ मैंने लिया है ये आधा प्याज, इसको भी मैं कट करके डाल दूँगी। आप चाहे तो इसमें जो हरा प्याज आता है ना, स्प्रिंग अनियन, उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी बहुत ही टेस्टी बनती है चटनी। तो इस तरीके छो-, छोटे टुकड़ों में कट करके डाल दिया है। अब मैं यहाँ पे ये एक हरी मिर्ची डाल रही हूँ और इसको भी हमें कूट लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसको पीस करके तैयार कर लिया है। अब मैंने यहाँ पे ये कच्ची केरी ली है, कच्चे वाले जो आम होते हैं, खट्टे वाले हैं काफ़ी ज़्यादा, इसका हमें छिलका निकाल लेना है और अंदर के जो बीज है या गुठलियाँ है उसको निकाल लेना है। मार्केट में बहुत ही आसानी से ये आम अभी भर भर के मिल रहे हैं, अचार वाले आम। तो आप इस तरीके से ना कच्ची वाले आम लेकर आए जो बहुत ही ज़्यादा खट्टे होते हैं। इस तरीके से आप ये चटनी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, घर पर सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है, बिल्कुल ना चटपटा और माउथ वाटरिंग बनती है ये रेसिपी। तो यहाँ पे मैं कच्चे आम को इस तरीके से छोटे पीसेस में कट करके डाल दूँगी ताकि हमें पीसने में आसानी हो। आप चाहे तो इस रेसिपी को अगर आपके पास हमाम दस्ता नहीं हो या सिलबट्टा नहीं हो तो इस तरीके से आप इस चटनी को जो भी मैंने डाले सारे इंग्रेडिएंट मिक्सी में डालकर भी बना सकते हैं। लेकिन ना मिक्सी में पिसी हुई चटनी का टेस्ट और जो टेक्सचर है ना ऐसा नहीं आता जैसे हम इसे कूट कर तैयार करते हैं। तो ये मैंने दो आम ले लिए हैं मीडियम साइज़ वाले, इसको भी मैं कट करके डाल दूँगी। अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी थोड़ा सा नमक एक चौथाई छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, इसको डालना ऑप्शनल है, पर हम डालेंगे ना तो इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है, बढ़िया आता है चटनी में। साथ में काला नमक जाएगा स्वाद अनुसार और वापस से हम इसको कूट लेंगे। थोड़ा टाइम लगता है चटनी को पीसने में, अगर आप सिलबट्टे में पीस रहे हैं तो जल्दी पिस जाती है, लेकिन इस तरीके से ना हमाम दस्ते में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। लेकिन लास्ट में जब चटनी बन जाती है ना, उसके बाद इसका जो टेस्ट आता है ना बिल्कुल गजब, बहुत ही बढ़िया लगती है। अब लास्ट में मैं इसमें डाल दूँगी एक छोटा चम्मच सरसों का तेल। बिना सरसों के तेल की चटनी बिल्कुल अधूरी सी लगती है। लास्ट में डालना है और अच्छी तरीके से हम इसको मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं चटनी को मैंने बिल्कुल महीन नहीं पीसा है, बिल्कुल पेस्ट जैसा नहीं है, हल्का सा दरदरापन है चटनी में। ये खाने में ना बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। हल्के से जो छोटे छोटे से आम के टुकड़े मुंह में आते हैं ना, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। मिक्सी में भी बना रहे हो तो इस तरीके से चटनी को हल्का सा दरदरा रख के बनाएं। तो लीजिए, तैयार है हमारी आम की बहुत ही मज़ेदार तीखी सी चटपटी सी चटनी। Side dish में आप इसको एंजॉय करें, बहुत ही मज़ेदार लगती है और साथ ही आम है, प्याज है जो हमें लू लगने से भी बचाती है। अगर आपको मेरी ये चटनी की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।